पीस्वी शतापती कईयों ने अपनी आवाज उठाई पर उनकी आवाज को दबा दिया गया विनायक दामुदर सावरकर, गनेश दामुदर सावरकर, भाई पर्मानन, बटुकेश्वरदात, दीवान सिंग, कई ऐसे नाम जिने कमी लोग जानते हैं और कई ऐसे नाम जिने कोई नहीं जानता जिए और मरे, उस अपरात के लिए जिसे देश प्रेम कहते हैं, सेलूलर जेल भारत के इध्यास का वो काला पन्ना है, जिसे पढ़ना जितना मुश्किल है, उतना ही जरूरी ही, अन्दमान निकोबार्ग पर सेलूलर जेल एसे ही खंधर पड़ा रहे, तो देश की नई पीडियों को हमारे पुरवजों ने क्या ही आतना ही जेली ती, कैसे पता चलेगा? इस जेल में 396 सॉलिटरी सेल्स हैं, तीन फ्लोर्स और साथ विंग्स, जो फ्रीडम फाइटर्स हंगर स्ट्राइक करते उन्हें फॉस्पीट किया जा था, इन फाक्ट कई क्रांतिकारों की मौत की वज़ा थी, ट्राउंट इन मिल्स, यहां के ओल मिल्स क्रांतिकारियों के शरीर को ही नहीं, आत्मा को भी तोड़ते थे. कभी 87 वीरों को एक साथ फासी दी गई, तो कभी टॉर्चर करने के नए तरीके आजमाये गए. हमारे इस पतंतरता संग्राम की इतिहास को जानना जितना जरूरी है, उतना ही उसे संजोना भी जरूरी है. क्योंकि उन वीरों ने अपने सुख दुख की चिंता ना करते हुए, यहां की गलियारों में इन हुमन पनिश्मेंट सही, लेकिन वो हारे नहीं, जुके नहीं, वे अंग्रेजों के जुल्म से लड़ते रहें. इन बलिदानियों में सबसे उपर नाम है विनायक दामुदार सावरकर का, जिनको प्राइम मिनिस्टर मोदी ने यहां आकर श्रधा जली दे. पोर्ट प्लेयर में सिर्फ सेलूलर जेल की ही नहीं, एक वक्त पर रॉस आइलेंड कहे जाने वाले आइलेंड की भी एक दिर्चस्प कहानी है. भारत के इथियास की बात की जाए, तो नेताची सुभास चंद्रबोस का नाम हमेशा आता है. His contribution towards the freedom of India has been huge. पर बहुत ही कम लोग ये जानते हैं कि उन्होंने आजाद हिंद फौज की नीव रखी जिसने अंडुमन एंड निकोबार आइलेंड को आजाद करवाया in the year 1942, यानी भारत की आजादी से पांथ साल पहले. जो काम पहले ही हो जाना चाहिए था पर नहीं हो पाया, उसे आजादी के साथ दश को बाद 30 December 2018 को प्राइम मिनिस्टर नरेंद्रम मोदी ने किया. नेता जी की इस विरासत को सम्मान देते हुए इस नेल आइलेंड का नाम बदल कर शाहीद द्वीप और हैवलोग आइलेंड का नाम बदल कर स्वराज द्वीप कर दिया. सिर्फ इतना ही नहीं, नेता जी की 126-वी जयन्ती पर प्रधान मंत्री श्री नरेंद्रमोदी जी ने अन्नमान और निकोबार दुईप सम्मोह के 21 दुईपों के नाम बदल कर उन्हें परमवीर चक्र पुरसकार विजयताओं के नाम पर रख दिया. और इस तरह इन दुईपों को गोलामी के प्रतीकों से आजादी मिल गई.